आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं bank nifty और Nifty के क्या प्रोबेबली कल के ट्रेडिंग सेशन में बेस्ट ट्रेड मिल सकता है। और एपिसोड को आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करके डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहें तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। इस समय यहाँ हमने डेली टाइम फ्रेम के bank nifty के चार्ट को खोल रखा है और यहाँ आप इजीली देखेंगे कि इस समय bank nifty अर्लियर क्या ट्रेंड था, लोअर लो लोअर हाई के ट्रेंड थे, उसके बाद यहाँ से ये ट्रेंड ब्रेकआउट हुआ और इस समय एक रेंज में स्टक होते दिख रहा है। और एक बार 44,800 के लेवल को डेली टाइम फ्रेम पे इसके ऊपर की क्लोजिंग देता है तो फिर यहाँ से जो एक अनफिल्ड गैप डाउन था यानी 46,000 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। इस समय ये स्टॉक नोट, ये इंडाइसिस नो ट्रेडिंग जोन में दिख रहा है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो स्ट्रेडल सेल करके आप पैसा बना सकते हैं। ऑप्शन बायर को इस समय इंट्राडे ही करना चाहिए, पोजिशनली लेने से बचना चाहिए। एक बार इस सप्लाई जोन को ब्रेकआउट करता है तो ये ट्रेंड कंटिन्यू यहां तक के लेवल्स दिख सकते हैं। ये तो डेली टाइम फ्रेम के एनालिसिस हुए। अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे क्या बेस्ट लेवल कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए होने वाला है उसको समझेंगे। यहाँ हमने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे bank nifty के लेवल्स को खोल रखा है और आज देखेंगे तो हमने देखा कि लास्ट टाइम यहाँ देखेंगे तो एक राउंडिंग पैटर्न बनते दिख रहा है और यहाँ देखें तो ये एक मेजर सप्लाई होने वाला है। यहाँ देखेंगे तो ये जो रेंज दिख रहा है एक मेजर सप्लाई होने वाला है और इसी सप्लाई से पहले यहाँ देखेंगे एक कंसोलिडेट रहा था, इस कंसोलिडेट के बाद ये ब्रेकडाउन हुआ। तो अपर साइड आप ये मान करके चलिए कि एक बार मिनिमम हमारा जो ब्रेकआउट होना चाहिए वो 44,550 के ऊपर होना चाहिए, तभी हम बड़े टारगेट एक्सपेक्ट करेंगे। क्योंकि ये कंसोलिडेट जोन था तो इसी जोन में अगेन सप्लाई आते दिख सकता है और बहुत सारे एसएल जो है मैक्सिमम यहां तक रहे होंगे, तो इस लेवल को ब्रेकआउट पे एक बड़ा रिवर्सल ट्रेंड अपसाइड में ले सकते हैं। तो कल के जो कॉल के जो बायर हैं उनका बाइंग कहाँ होना चाहिए, मिनिमम 44,560 के ऊपर ही सी के अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करेंगे। जहां हमारा पहला टारगेट क्या होना चाहिए, पहला टारगेट 44,640 पहला टारगेट आएगा। दूसरा टारगेट जो हमारा होगा वो होगा 44,760 और थर्ड टारगेट जो हम लेकर के चलेंगे वो नियर अराउंड 44,820 से लेकर के 900 तक के लेवल्स अपसाइड में एक्सपेक्ट करेंगे। लेकिन अगर हम पॉइंट आउट करें कि पुट के अपॉर्चुनिटी के बेस्ट प्रोबेबली ट्रेड कहां बनते देख सकते हैं, तो यहां आप ये मान करके चलिए कि जो एक major resistance as of now दिख रहा है, यहां देखेंगे ये एक मेजर रेजिस्टेंस bank Nifty के अंदर दिख रहा है। यहाँ देखेंगे ये एक मेजर रेजिस्टेंस है और ये एक कंसोलिडेट फॉर्म रहा था। यहाँ देखेंगे ये कंसोलिडेट फॉर्म रहा था। मिनिमम जो एक लेवल ब्रेकडाउन होना चाहिए वो 400 के नीचे ही पुट के अपॉर्चुनिटी में जाएंगे और अपर साइड कॉल के अपॉर्चुनिटी के लिए जो मिनिमम ब्रेकआउट है वो आज के हाई यानी 550 के आसपास के ब्रेकआउट होने चाहिए। यहाँ देखेंगे ये जो लेवल अपने को दिख रहा है अपर साइड का जो कॉल के तरफ जाना है, इसके लिए इस लेवल को ब्रेकआउट होने देंगे। एक बार ये लेवल ब्रेकआउट हो तो कॉल के तरफ जाएंगे। और बात रही पुट के अपॉर्चुनिटी के लिए, तो लोअर साइड इस जोन को अगर ब्रेकडाउन करता है 400 के आसपास के लेवल को, तो हम पुट के अपॉर्चुनिटी को लेंगे। और ये जो बीच का 550 और 400 के बीच के जो लेवल हैं वो है नो ट्रेडिंग जोन। तो हमारे पुट के अपॉर्चुनिटी 44,400 से एक्टिव होगा, जहां हमारा पहला टारगेट नियर अराउंड जहां से ये कंसोलिडेट करके इस जोन से ब्रेकआउट किया, तो पहला टारगेट जो हमारा आएगा वो 44,300 के लेवल आएंगे और दूसरा टारगेट जो हमारा आएगा वो आएगा 44,180 और तीसरा टारगेट 44,040 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। यहाँ देखेंगे तो मैक्सिमम यहाँ तक का गिरावट दिख सकता है। पहला टारगेट हमने 300 के लिए, दूसरा टारगेट नियर अराउंड 180 200 के आसपास के आएंगे और थर्ड टारगेट 44,040 का आएगा। Nifty के एनालिसिस को देखें इससे पहले जब भी देखिए बाजार तीन ट्रेंड में ही होता है, या तो अप ट्रेंड में होता है, या तो डाउन ट्रेंड में होता है, या कंसोलिडेट फॉर्म में होता है। एज ऑफ नाउ जो Nifty ट्रेंड कर रहा है वो कर रहा है अप ट्रेंड में, क्योंकि यहां देखेंगे डेली टाइम फ्रेम पे एक लोअर लो लोअर हाई के ट्रेंड बने, ये ट्रेंड मल्टीपल फेक आउट भी दिखे, पहला यहां, दूसरा यहां और तीसरा यहां। लेकिन इसके बाद का जो ब्रेकआउट हुआ ट्रेंड रिवर्सल रहा, बहुत सारे शॉर्ट कवरिंग दिखे और यहां से देखेंगे तो ट्रेंड कंटिन्यू रहा है, वो शायद लोअर साइड हो या फिर अपर साइड, जब भी ट्रेंड होते हैं लगभग 3-4 दिन ये कंटिन्यूएशन होता ही है। और यहाँ देखेंगे इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद ये कंटिन्यूएशन पिछले 3 दिन से चल रहा है। जब भी बाजार अपसाइड में हो तो 2 पीएम के आसपास जो है आपको अपसाइड के बड़े जैकपॉट दिख सकते हैं। जब बाजार डाउन ट्रेंड में हो तो 2 पीएम के साथ जो है पुट के बड़े अपॉर्चुनिटी दिख सकते हैं। इस चीज को अपने नोटबुक में लिखेंगे ताकि टाइम टू टाइम आप इसको रिवाइज कर पाएं। आज के जो कैंडल रहे हैं ये काफी स्ट्रॉन्ग हैमर कैंडल बनते दिखा है और प्रोबेबली जो एक अनफिल्ड गैप डाउन थे इस अनफिल्ड गैप डाउन को ये फील करते दिख सकता है। और जो प्रोबेबली हमारे पास लेवल्स आ रहे हैं वो 19,800 प्लस तक का लेवल दिख रहा है, जो 800 900 के लेवल्स को भी टच करते दिख सकता है। एज ऑफ नाउ जो मेजर सपोर्ट है वो 19,500 के आसपास का है। जब तक इसके नीचे की क्लोजिंग नहीं देता है हम बियरिश ट्रेड के तरफ पोजिशनली नहीं जाएंगे, जो फ्यूचर के थ्रू करते हैं या फिर स्विंग ट्रेडिंग ऑप्शन इंडाइसिस Nifty में करते हैं। अब हम देखेंगे कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे क्या बेस्ट प्रोबेबली ट्रेड दिख रहा है। और यहाँ देखेंगे तो आज हमने देखा कि लास्ट टाइम जो है काफी बड़े रिवर्सल देखने को मिले हैं। अर्लियर यहाँ देखेंगे जो अर्लियर ट्रेंड दिख रहा है, यहाँ से ये ट्रेंड क्या रहा, हायर हाई हायर लो के ट्रेंड थे। यहाँ देखेंगे ये trend higher high higher low का था। इसके बाद यहाँ देखेंगे तो एक ब्रेकडाउन हुई लोअर साइड में और जो मेजर सपोर्ट था 19,400 के इस जोन में कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद अगेन ये हायर हाई हायर लो के ट्रेंड को फॉलो करते हुए दिखा है। तो as of now closing positive रही है और यहाँ देखेंगे तो 700 तक के अपसाइड का प्रोबेबली जो टारगेट है वो निकल करके आते दिख रहा है। कल के लिए जो हमारे लिए एक मेजर सपोर्ट निकल करके आया है उसको थोड़ा सीरियसली समझेंगे। 580 600 एक मेजर सपोर्ट हमारे लिए होने वाला है। तो हमारा कॉल का अपॉर्चुनिटी 19,600 के ऊपर जो है कॉल के अपॉर्चुनिटी ही बनेंगे, जहां पहला टारगेट 19,640, दूसरा टारगेट 19,670 और तीसरा टारगेट 19,720। ये तीन टारगेट कॉल साइड में अपर साइड दिखेगा। लेकिन पुट के बाइंग कहाँ होंगे? मिनिमम 580 के नीचे ही पुट को लेंगे। अगर मान लीजिए 19,580 के लेवल को ब्रेकडाउन करें तो पुट के तरफ आएंगे, जहां पहला एक स्मॉल टारगेट आएगा, वो टारगेट क्या होगा 19,560। उसके बाद का जो दूसरा टारगेट आएगा वो बड़ा टारगेट दिखेगा, वो टारगेट क्या दिखेगा 19,520 और उसके बाद देखेंगे तो 19,490 से लेकर के 60 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। आगे की कुछ भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.